Venn diagram. Venn diagram का मतलब जो भी कोई सेट होगा उसको हम फोटो की फॉर्म में कैसे देखें, ठीक है। तो देखिएगा कि मैं आपके सामने एक एग्जांपल लेता हूँ, फिर देखते हैं यहाँ पे। तो यहाँ से देखिएगा कि ये क्या है कि यहाँ पे हम क्या करते हैं कि भाई एक ए सेट लेते हैं, ठीक है। क्या है अपने पास, एक ए सेट। एग्जाम्पल के तौर पे समझने के लिए हम एक ए सेट लेते हैं। देखिएगा ए सेट में क्या है अपने पास, वन टू थ्री फोर और फाइव एलिमेंट्स हैं, ठीक है। ये अब इसको हम कैसे एक फ़ोटो की फॉर्म में देख पाएँ, ठीक है, तो उसको देखने के लिए हम क्या करते हैं, इसका Diagram बनाते हैं जिसे ही Venn Diagram बोलते हैं। अब Venn Diagram में दो चीज़ें आती हैं, एक आता है सर्किल, एक आता है रेक्टेंगल, ठीक है। तो सर्किल के अंदर हम कौन सा एलिमेंट्स लिखते हैं, अपने जो सेट के एलिमेंट होते हैं वो लिखते हैं। और जो जो अपना रेक्टेंगल होता है, रेक्टेंगल क्या होता है, रेक्टेंगल के अंदर सेट जाता है उसके अंदर, और उसके अंदर जो बाकी बचे अन्य कुछ एलिमेंट्स आते हैं वो भी क्या होते हैं, इसी में इंक्लूडेड नहीं होते, वो अपने किस में होते हैं इंक्लूडेड, वो अपने यूनिवर्सल सेट में आते हैं, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब, अब देखिए जैसे हम फोटो देखेंगे तो अपने बात समझ में आएंगी। देखिएगा कि पहले हमारे पास क्या आता है, यहाँ पे एक रेक्टेंगल लेते हैं भाई, भाई ये अपने पास देखिएगा कि एक रेक्टेंगल है। अब इसी में देखिएगा कि एक सर्किल की ज़रूरत है अपने को, ये सर्किल है, ठीक है। अब देखिएगा कि इसके अंदर क्या होता है, ये जो अपने पास ये सर्किल जो दिख रहा है वो अपने पास होता है सेट, यानी कि इसके अंदर हम लिखते हैं भाई सेट के एलिमेंट। सेट अपने पास क्या है भाई, वन टू थ्री फोर और फाइव, यानी फाइव तक के एलिमेंट। अब देखिएगा कि इसके बाहर हम क्या लिख सकते हैं, इसके बाहर हम लिख सकते हैं भाई क्या, जो भी एलिमेंट, जैसे कि अपने पास सिक्स लिख सकते हो, सेवन लिख सकते हो, नाइन लिख सकते हो, जितना आप चाहो जो भी लिख सकते हो, वो अपने पास क्या होता है, यूनिवर्सल सेट। अब यूनिवर्सल सेट का डेफिनेशन हमने सीखा था कि वो क्या होता है कि एवरी सबसेट का क्या होता है, वो उसको कंटेन करने वाला सेट होता है, ठीक है, कि ठीक है, जिसके अंदर क्या हो, एवरी जो सबसेट्स हैं वो कंटेन करें। तो यहाँ से क्या है भाई, ये अपने पास यूनिवर्सल सेट होता है जो कि रेक्टेंगल होता है ना, जो ये रेक्टेंगल उसके अंदर हम यूनिवर्सल सेट होता है, ये यूनिवर्सल है और ये अपने पास जो सेट है वो है। तो यहाँ पे देखिएगा कि कोई भी Venn Diagram क्या होता है, Venn Diagram एक रिप्रेजेंटेशन होता है सेट का, किसके अंदर, एक Diagram के फॉर्म के अंदर, जिसमें देखिएगा कि जो एलिमेंट है, सेट के एलिमेंट्स होते हैं वो हम किसके अंदर लिखते हैं, वो हम लिखते हैं एक सर्किल के अंदर। और जो रेक्टेंगल जो किससे इनक्लोज्ड होता है वो इनक्लोज्ड होता है किससे, एक रेक्टेंगल्स हैं, ठीक है जी। फिर इसके अंदर हम क्या करते हैं कि भाई ये जो एलिमेंट्स है भाई इसके अंदर देखिएगा कि इस रेक्टेंगल के अंदर जो भी एलिमेंट्स आ रहे हैं ये सारे रेक्टेंगल में वन टू थ्री फोर ये फोर, यानी कि ये जो रेक्टेंगल के अंदर जो एलिमेंट आते हैं वो यूनिवर्सल सेट के एलिमेंट होते हैं, ठीक है। यानी कि यूनिवर्सल सेट, इसका मतलब ये है जो अंदर वाला जो सेट है वो अपना क्या हो गया भाई, यहाँ का सबसेट हो गया, यानी कि इसका थोड़ा सा छोटा भाई हो गया, ठीक है, जो इसके बड़े भाई के अंदर अंडर में आएगा, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा तो अपने पास देखेंगे तो यहाँ पे देखिए एक यूनिवर्सल सेट क्या आएगा, यहाँ पे यूनिवर्सल सेट लिखेंगे तो इस सेट जो ऊपर जो सेट आ रहा है उसके एलिमेंट्स भी आएंगे भाई, और जो बाहर जो बैठे हुए हैं कौन से सिक्स सेवन और नाइन एलिमेंट्स भी आएंगे। समझ में आ गई। तो इसका मतलब देखिएगा कि जो ए होता है वो सबसेट होता है किसका, यूनिवर्सल सेट का। अब देखते हैं हम थोड़ी सी डेफिनेशन की तरफ चलते हैं भाई यूनिवर, तो देखिएगा कि किसी भी सेट को एक Diagram की फॉर्म में रिप्रेजेंट करना ही अपने पास क्या होता है, Venn Diagram होता है, ठीक है। तो ए सेट क्या होता है भाई, a set is represented in diagram form, ठीक है, diagram form is called Venn diagram, ठीक है, Venn Diagram होता है। तो ये है। अब Venn Diagram में देखिएगा कि क्या करते हैं, देखते हैं कि all sets, all all elements of set क्या होते हैं, जिनको हम किस में लिखते हैं, all element of set is represented represented in in circle, यानी कि उसको हम सर्किल के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं। एंड ये क्या होते हैं, और अपने पास देखिएगा कि जो रेक्टेंगल जितने भी जो एलिमेंट रेक्टेंगल के अंदर आते हैं वो अपने पास क्या होते हैं, यूनिवर्सल सेट होते हैं। तो यहाँ पे वन क्या होते हैं, and elements elements in rectangle rectangle देखिएगा कि elements in rectangle, elements of rectangles belongs to belong to किसमें आते हैं, यूनिवर्सल सेट में आते हैं भाई, यूनिवर्सल सेट। तो ये अपने पास देखिए जिसको हम किससे यू से डिनोट करते हैं, तो ये तो है and elements in the rectangle belong to universal set. तो यहाँ से अपने पास देखिए कि बातें क्लियर है कि किसी भी सेट को हम क्या कर सकते हैं कि Diagram की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, उसको Venn Diagram कहते हैं। अब जो सेट के एलिमेंट्स होते हैं उनको हम किसमें सर्किल में रिप्रेजेंट करते हैं, and elements in rectangle belonging to जो भी किसमें आते हैं यूनिवर्सल सेट। देखिए वन टू सेवन जितने भी रेक्टेंगल के अंदर है वो यूनिवर्सल सेट के अंदर आएंगे। ये अपने पास क्या हुई इसकी डेफिनेशन। और अब इसके बारे में हम जानना चाहेंगे तो इसके एग्जाम्पल्स देखेंगे। तो एग्जाम्पल्स में देखिएगा कि क्या है भाई, ठीक है, एग्जाम्पल। अब एग्जाम्पल में देखिएगा कि कोई ए सेट है आपका जिसमें क्या आ रहा है ए बी और सी डी आ रहा है, और अपने पास एक यूनिवर्सल सेट आया। यूनिवर्सल सेट क्या आएगा जिसके अंदर आप क्या लिखोगे ए बी सी और क्या आएंगे जिसमें सी डी और ई एफ जी, ये यहाँ तक ये वाले हैं। तो अब इसको थोड़ा सा हम फॉर्म में लिखना चाहेंगे कि किसके अंदर, कि इसके रेक्टेंगल के फॉर्म और सर्किल में कैसे लिखते हैं भाई। तो देखिएगा कि पहले अपने पास ये Venn Diagram की फॉर्म में हमें रिप्रेजेंट करना आना चाहिए भाई। तो ये, तो ये इसको थोड़ा छोटा बना लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर है। अब देखिएगा कि इस सेट में देखिएगा कि ए, अब इस जो अपने पास देखिएगा कि ये अपने पास यूनिवर्सल है और ये इसका क्या है सबसेट है। अब अपने को ए सेट ही बोलेंगे इसको, ठीक है। ए सेट को किसमें सर्किल के अंदर दिखाएंगे, तो ए सेट में कौन कौन सा एलिमेंट है भाई, ए है, बी है, सी है और डी है। और इसी में देखिएगा कि यूनियन यानी कि यूनिवर्सल सेट के element A B C D तो हैं, और इसमें थोड़े से अलग जो एलिमेंट्स आए हैं वो ये आए हैं और ये आए हैं, और ये जो यूनिवर्सल सेट है उसको यू से डिनोट करेंगे, और ये अपने पास देखिएगा कि कोई ए सेट आएगा, ठीक है। तो इसको ए सेट और ये you universal इसके अंदर। और ये भी देखने लायक बात है कि जो अपने पास जो सेट है वो किसके अंदर है, यूनिवर्सल सेट के अंदर है। तो इसका मतलब हम ये भी कह सकते हैं कि भाई जो ए सेट है वो यूनिवर्सल सेट के अंदर है, तो इसका सबसेट हुआ ना। तो ये भी बात ध्यान में रखने वाली है कि जो सबसेट होता है वो क्या होता है, एक यूनिवर्सल सेट होता है। यूनिवर्सल सेट का क्या होता है, सबसेट होता है इन Venn Diagram.